Friends, welcome to Cryptonic one. एक और चीज आई है आपके सामने, syncswap on G K Sync. G K Sync अपने आप में बहुत बड़ा नाम है और इस, इसके ऊपर एक syncswap करके एक Exchange आ रही है जिसको हमने testnet के लिए यूज करना है। सबसे पहले बता दूं कि मैं testnet होता क्या है। testnet एक ऐसा नेट है, मतलब टेस्टिंग प्रोसीजर है जिसमें कंपनी ये बोलती है कि कि जिन जिन लोगों को, मतलब जो जो लोग यूज करेंगे और वो हमें बताएंगे, हो सकता है कि उनको कुछ और airdrop मिले, श्योर नहीं है। कंपनी केवल ये बोलती है कि testnet करिए, ठीक है, ऑफर देती है काफी लोगों को, कितने भी लोगों को उस टाइम पीरियड के अंदर अगर वो टेस्ट करते हैं, कुछ बग निकलता है तो पॉसिबिलिटी पॉसिबिलिटी है उनके एक किसी टोकन को अर्न करने के लिए या कुछ रिवार्ड मिलने के लिए, और कुछ भी आपको कंपनी के ऊपर है कि कुछ देना है तो देगी, नहीं देना है तो नहीं देगी, ठीक है। तो ये होता है testnet. और इसको दोस्तों testnet को कभी मिस नहीं करना चाहिए। उसका रीजन क्या है, मोस्ट ऑफ the time जो अच्छे प्रोटोकॉल होते हैं वो testnet में रिवार्ड जरूर देते हैं, तो बहुत अच्छा बेनिफिट हो जाता है जो जो अर्ली यूजर्स का, जो अपने आप में एक बेनिफिशियल है। तो चलते हैं, ये syncswap बेसिकली है क्या और इसको टेस्ट कैसे करना ये भी देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमने आ, करना है डिस्कॉर्ड, चलो ये तो रहने दो, बाद में करेंगे इसको join. Future of Ethereum, Ethereum के ऊपर बेसिकली इथेरियम को हेल्प करने के लिए बनाई गई है। तो syncswap testnet चल रहा है ये। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसके जो प्लेटफॉर्म के ऊपर हम आ, आ चुके हैं, तो सबसे पहले क्या करना है, कनेक्ट करना है वॉलेट से। तो मेटामास्क से मैंने कनेक्ट कर लिया और यहाँ पे मेटामास्क ओपन हो गया है। सॉरी फ्रेंड्स, मेटामास्क हमेशा टाइम लेता है because you know Ethereum की वजह से थोड़ा सा टाइम लगता है ट्रांजैक्शन होने में, तो इसलिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम हमने इसमें देना है, ठीक है। कनेक्ट कर लिया मैंने, कनेक्ट भी हो चुका है। और अब इसमें स्विच नेटवर्क करना पड़ेगा हमको, क्योंकि हमने कोई और नेटवर्क चूज किया हुआ था। तो बेसिकली क्या है, इस टेस्ट नेटवर्क को हम टेस्ट करेंगे और क्या पता हमें फ्यूचर में कुछ बढ़िया सा रिवॉर्ड मिल जाए जिसकी वजह से हमें you know bear market में भी बहुत अच्छा प्रॉफिट हो जाए। अप्रूव कर दिया, स्विच कर दिया, ठीक है। अब I think this is connected, ये ना टेस्ट नेटवर्क से कनेक्ट हुआ है कि इथेरियम का test network Rinkeby testnet होता है। यहाँ पे चेक कर लेते हैं एक बार कि कौन से वाले टेस्ट नेटवर्क से हुआ है। रिंकी बाय करके हुआ होगा, जिंक अच्छा zksync two point O testnet, ठीक है, इसके साथ कनेक्ट हो चुका है। तो फोसेट पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले जो हमें इसको टेस्ट करने के लिए हमें ओरिजिनल टोकन थोड़ी चाहिए, हमें तो इनके जो टेस्ट टोकन चाहिए होते हैं, तो ये हमें ही प्रोवाइड करते हैं, हमें अपने खर्च नहीं करने होते किसी भी तरह से। और ये जो टोकन प्रोवाइड करते हैं, सबसे पहले मैं बता दूं इनकी कोई वैल्यू नहीं होती फ्रेंड्स, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्लिक किया Click fund from faucet पे क्लिक किया और can not cover gas fee, okay gas fee इसमें कवर नहीं होती, ठीक है। तो गैस फोसेट भी हमें इस पे भी क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पे MetaMask can not using browser wallet, तो देखते हैं log in and authorize your wallet कर लेते हैं, इसको कनेक्ट कर लिया। तो चेकिंग वॉलेट लिखा हुआ है, स्विच नॉन नेटवर्क कर दिया, request fund from faucet, faucet पे हमने क्लिक कर दिया। तो फ्रेंड्स ये कहते हैं ट्विटर अकाउंट ज्वाइन करने के लिए, ए, मतलब ट्विटर अकाउंट को ए, करने के लिए कह रहे हैं, तो ट्वीट कर देंगे हम। Want to share a small crowd, no, तो ट्वीट कर देते हैं इसको। एक ट्वीट कर दिया हमने, that was sent. Okay, account में इसमें आ गया है इथेरियम आ गया जीरो पॉइंट जीरो टू, और भी काफ़ी टोकन आए होंगे, चलो देख लेते हैं, कोई बात नहीं। तो इनकी syncswap में जाके फिर दोबारा से देख लेंगे। तो स्विच नेटवर्क फिर दोबारा करते हैं और चेक करते हैं कि क्या हमारे टोक कुछ टोकन्स आए हैं कि नहीं आए। तो स्विच नेटवर्क कर लिया हमने, क्लोज कर दिया, ठीक है। तो इसमें दिखा रहा है कि इतने इतने यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा पूरा पोर्टफोलियो दिखा देगा। इथेरियम जीरो है और यू एस डी सी इतने हैं, लिंक इतने हैं, डब्ल्यू बी टी सी इतना है, ठीक है। इन्होंने हमें कुछ टोकन प्रोवाइड कर दिए इसको टेस्ट करने के लिए फ्रेंड्स। तो इसके जो बेसिकली हमने जितने भी ऑप्शन है इनको यूज करना है, ठीक है, टेस्ट करना है इसको, और इससे ये हो जाएगा कि भाई हमने ये चीज़ों को टेस्ट कर लिया है। तो सबसे पहले ट्रेड करके देख लेते हैं। इसमें ट्रेड कर लिया है, उसमें यू एस डी सी है और इथेरियम है, तो इथेरियम है, यू एस डी सी को टेन यू एस डी सी को हम कन्वर्ट कर लेते हैं इथेरियम, या थर्टी यू एस डी को कर लेते हैं, क्योंकि यू एस डी सी तीन सौ ही है हमारे पास। तो अप्रूव्ड यू एस डी सी करते हैं, <clears throat> approving U S D C हो रहा है इस वक्त। और यहाँ पे जैसे साइन इन करेंगे, साइन करेंगे तो अप्रूव्ड हो जाएगा। उसके बाद फाइनल के लिए ये स्वैप के लिए बोलेंगे। तो बेसिकली हमने सब कुछ करना है, कुछ नहीं छोड़ना है इसमें। Confirmed in three point five seconds, ठीक है, कोई बात नहीं, वेट करते हैं।
क्लोज कर देते हैं फिलहाल, देख लेते हैं इसमें जाके इसमें इस, आ, कुछ ट्रांजैक्शन हो रही है कि नहीं हो रही। तो एक्टिविटी में जाके देखते हैं, यहाँ तो कुछ है नहीं। तो हाँ, स्वैप हो गया है। यहाँ पे स्वैप का बटन दबाते हैं और इसके बाद कंफर्म करते हैं यहाँ पे। तो बेसिकली कुछ नहीं करना, ये टेस्टिंग करते चले जाना है, ठीक है। और जब ये टेस्टिंग कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद एक ट्रांजैक्शन कंफर्म्ड आ जाएगा, ठीक है। ट्रांजैक्शन एक कंफर्म होगी, मतलब एक ट्रेड हमने कर ली है। जितनी ज़्यादा ट्रेड करें उतना अच्छा है फ्रेंड्स, ठीक है। अब क्या करना है, ट्रेड में इसको इथेरियम ये आ गया तो रैप इथेरियम कर लेते हैं, डब्ल्यू बी टी सी है, ठीक है। रैप्ड बिटकॉइन में कन्वर्ट करते हैं कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत, ठीक है। अभी क्या करना है, दस टोकन कर लेते हैं रैप में, तो स्वैप कर रहे हैं। कुछ ना कुछ करना है इसमें, ट्रेड सारी करनी है हमने, और स्टेकिंग भी करेंगे, सब कुछ करेंगे। कोशिश ये करेंगे कि हमारी जितनी ज़्यादा ट्रेड्स हो जाए उतनी अच्छी बात है, ठीक है। कंफर्म्ड हो गई है ये भी, तो इस पे क्लोज का बटन दबा दिया। उसके बाद ठीक है, और भी कुछ करना है तो और भी कुछ कर सकते हैं। डाई डाई इन्होंने हमें डाई भी दिया तो डाई में भी ट्रेड कर लेते हैं, हमें क्या है, ठीक है। तो इथेरियम रैप इथेरियम भी है क्या इसमें? नहीं है, तो एक ट्रेड इसकी भी ले लेते हैं। हमें दिए टू नाइन्टी नाइन इन्होंने हमें बैलेंस दिया है, तो हंड्रेड का हम डब्ल्यू बी टी सी में कन्वर्ट करते हैं। अप्रूविंग हो रहा है, फिर उसके बाद अप्रूव होने के बाद फाइनल स्वैप हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से की जाती है टेस्टिंग किसी भी नेटवर्क की। और अगर आप डेवलपर हो तो कॉन्ट्रैक्ट, मेरा जो लास्ट जो दो तीन वीडियो के बाद शार्डियम के ऊपर मैंने कुछ वीडियो बनाए थे, उसमें मैंने कॉन्ट्रैक्ट का भी बताया है फ्रेंड्स आपको कि कॉन्ट्रैक्ट किस तरह से डिप्लॉय किया जाता है। अगर आप testnet कर रहे हो तो कई ब्लॉकचेन के अंदर कॉन्ट्रैक्ट को भी डिप्लॉय करने के लिए इनवाइट किया जाता है पब्लिक को। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट डिप्लॉय करते थे ट्रांजेक्शन हो जाती है जिसकी वजह से आपको चांसेस मिलते हैं। तो you know थोड़ी बहुत नॉलेज होना हर चीज़ के बारे में ज़रूरी है if you are lover of testnet, ठीक है। बहुत सारा टोकन अर्न कर सकते हो, ठीक है। और ये भी हमने कर दिया रैप बी टी सी में, अब ये स्वैप कर देते हैं फाइनल, तो इससे क्या है हमारी ये ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी। अब ये दूरी है, जैसे सिंपल है, जैसे यूनिस्वैप को यूज करते हो, काफी एक्सचेंजेस को यूज करते हो, और इसमें और उसमें कोई ज्यादा फर्क है नहीं।
बस ये जिंक जो जो syncswap है, इसमें जो फीस देनी है आप किसी भी टोकन में कर सकते हो, ये इसका फायदा है। कई बार जैसे इथेरियम में इथेरियम ही चाहिए और वो भी हाई गैस फीस लगती है, इसमें यूज यू एस डी टी भी दे सकते हो। तो ये भी एक स्वैप हो चुका है। तो फ्रेंड्स अब पूल में चले जाते हैं या देख लेते हैं अगर हमें और भी कुछ मिला है। देखो आ, कुछ भी मिस नहीं करना चाहिए हमें। इथेरियम में यू एस डी सी में हमने कर लिया और लिंक भी दिए हैं, तो लिंक में भी एक ट्रेड ले लेते हैं, हमें क्या है, तो एक लिंक में भी ट्रेड लेते हैं। लिंक में तो लिंक के दस टोकन को यूज करते हैं हम बस, ठीक है। Approved W B T C में हम स्वैप करते हैं। मतलब ये कहना है कोई सा भी ऑप्शन छोड़ना मत, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ करते रहना, थोड़ा सा टाइम बिताना, ठीक है, कुछ ना कुछ करना, बटन दबाते रहो और कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कोशिश करना ट्रांजैक्शन हो जाए। और अगर कोई कमी निकलती है इसमें तो आप कंपनी में इनके जो जो प्रोटोकॉल का जो एडमिन है उनसे बात करिए, टेक्निकल टीम से बात करिए कि इसमें कुछ मुझे कुछ प्रॉब्लम नजर आ रही है। हो सकता है उस प्रॉब्लम के बदले इसमें बग बाउंटी का भी ऑप्शन होता है, इसमें बग बाउंटी के बदले आपको कुछ मिल जाए। अगर इनके देखो बग बाउंटी का ये होता है कि के मतलब ये होता है कि इसकी जो बेसिकली सॉफ्टवेयर है में इसमें कुछ बग है तो रिपोर्ट करिए, रिपोर्ट करने के बदले आपको कुछ ना कुछ टोकन मिलेंगे, ठीक है, और कुछ ना कुछ रिवार्ड मिलेगा। रिवार्ड कुछ भी हो सकता है, दो डॉलर, पाँच डॉलर, हजार डॉलर, दस हजार डॉलर, कुछ भी हो सकता है। और मैं आपको बता दूं बड़ी बड़ी कंपनियों के जो भी सॉफ्टवेयर होते हैं ना, तो उसमें फ्रेंड्स बड़ा बड़ा प्राइस दिया जाता है। जो सॉफ्टवेयर को स्टार्ट, एप्लीकेशन को स्टार्ट करने के बाद इनवाइट किया जाता है बड़े बड़े डेवलपर्स को कि इसको टेस्ट करिए, बग बाउंटी है, अगर कोई बग निकालेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम बताएगा तो आ, उसको इनाम दिया जाएगा। तो बेसिकली क्या है, अभी गूगल ने भी किया था, आपको याद है कि बिहार से एक लड़का उन्होंने चूज किया था, उसमें कुछ प्रॉब्लम निकाली थी गूगल के अंदर और उन्होंने वो प्लेन से लेके गए थे यू एस से, उसको अवार्ड दिया गया, बहुत बड़ी बात है। तो एनीवे, तो अभी ये भी हमने कर लिया है। तो अब हम जाते हैं, शायद हमने ट्रेड ली है, नहीं हमने ली नहीं है, तो एक ट्रेड तो हमारी लेनी है ना, उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। थोड़ा सा बोरिंग जरूर लगता है but you know it's like a challenge as well. अगर कुछ कभी नहीं के लिए भी काम करना पड़ता है कि यार चलो ठीक है, ये सोच लिया कि हमें कुछ नहीं मिलेगा, पर कभी कभी कुछ ना से अच्छा कुछ मिलना भी होता है। तो कुछ ना के लिए काम करोगे तो कुछ हाँ जरूर हो जाएगा, याद है कई बार ऐसा होता है, है ना। तो ये भी हमने कर लिया है, स्वैप ले लिया है। तो फ्रेंड्स अब पूल के ऊपर जाते हैं। बेसिकली इसमें लिक्विडिटी वगैरह कोई ऑप्शन है तो वो भी देख लेते हैं। न्यू पोजीशन देखते हैं, इथेरियम यू एस डी सी है, तो इसमें क्या करते हैं, बैलेंस हमारा ये बचा हुआ है, तो इतना बचा हुआ है तो हम क्या करते हैं, केवल इतना ही करते हैं, ठीक है। तेईस यू एस डी सी की लिक्विडिटी प्रोवाइड करते हैं, तो अप्रूव हमने करा है, तो अप्रूव के लिए देखो टेस्टिंग हो रही है ये, तो टेस्टिंग करिए जैसे आप ओरिजिनल जो वे में काम करते हैं वैसे ही काम करना है हमने। तो
लिक्विडिटी प्रोवाइड करिए यहाँ पे, तो अप्रूव्ड एड हो गया है, ऐड लिक्विडिटी कर लो और थोड़ा सा वेट करो कंफर्मेशन के लिए, थोड़ा सा फास्ट है। और जब जीरो जी के सिंह का जो भी और जो नेटवर्क ब्रॉड हो जाएगा आफ्टर सम टाइम, because काम कर रहे हैं बड़ी अच्छे तरीके से, तो ये बहुत नेटवर्क फास्ट हो जाएगा। तो अभी इसमें इनसफिशिएंट फंड दिखा रहे हैं, तो बैलेंस हमारा कम है, तो तो क्योंकि गैस के लिए शायद फंड ज्यादा लग चुका है, तो इन तो ऐड लिक्विडिटी के लिए इथेरियम को छोड़ देते हैं, कोई बात नहीं। इथेरियम करना तो यू एस डी टी और यू एस डी सी इथेरियम के साथ ही करना है क्या? डाई ले लेते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। एक ले लेते हैं यू एस डी सी और इसको ऐड लिक्विडिटी कर लेते हैं, कोई बात नहीं। तो हमने सब में ऐड लिक्विडिटी करके देख लेते हैं, you know जितने ज्यादा हम ट्रांजैक्शन करेंगे तो उतने ज्यादा बढ़िया है, ठीक है ना। थोड़ा सा बोरिंग जरूर लग रहा होता, बट you know fact यही है कि testnet को यूज करना है तो कौन कौन से ऑप्शन को यूज करना है ये आपको पता चल जाएगा because of this video. Scan हो गया है, क्लोज करते हैं। अब ऐड लिक्विडिटी किया है, एक बार और कर लेते हैं। चलो ये लाइव इसलिए कर रहा हूं दोस्तों, आपको समझ में आया कि बेसिकली इस तरह का काम होता कैसे है। तो इसके बाद देखो वो भी कर लिया। अब यू एस डी सी में इथेरियम में कोशिश की, नहीं हुआ। लिंक में भी कर लेते हैं ट्रांजैक्शन, because balance नब्बे लिंक है, तो नो इसको हटाते हैं, लिंक प्लस यू एस डी सी करते हैं, ऐड लिक्विडिटी करते हैं। एरर सबमिट, एरर आ रहा है कुछ, हो सकता है बहुत लेस क्वांटिटी हमने यूज करी है इस वजह से। पांच लिखते हैं इसमें, पांच लिंक को यूज करते हैं। देखो एक बहुत फास्ट है ये स्वैप, जल्दी जल्दी से इसमें सब कुछ हो जाता है। ये भी हो गया, इसके बाद हमें क्या करना है, इसके बाद अगले में जाते हैं, ठीक है, अगले में जाते हैं, बहुत हो चुका है यहाँ पे। अगले में जाते हैं, फार्म में जाते हैं। तो फार्म में लिक्विडिटी पूल ऑलरेडी हमने कर दिया है। सिंगल एसेट, इसमें तो कुछ दिखाई नहीं, नो एक्टिव कंपेन, एक्टिव नहीं है अभी तो ये इसको छोड़ देते हैं, फिर एक्टिव ही नहीं है तो earn fee and deposit staking your asset, no active campaign, छोड़ देते हैं इसको, एक्टिव नहीं है तो फिर हम क्या करें, हम आगे बढ़ते हैं। वॉलेट, तो इसमें ऑप्शन है, ये भी एक्टिव नहीं है क्या? इसमें तो लग रहा है ये भी एक्टिव नहीं है। जब एक्टिव नहीं है तो हम यूज क्या करेंगे? ओहो, कुछ तो है, टोटल स्टेक अर्न्ड, वापिस जाते हैं, स्टेकिंग पूल पे क्लिक करते हैं, your stake, इसमें कुछ नहीं है, हमने तो स्टेक ही नहीं किया अभी तक। स्टेकिंग पूल में क्लिक करते हैं, टोटल स्टेक इतनी है, क्लेम रिवार्ड कर, करने की कोशिश करते हैं, स्टेक ही नहीं है तो क्लेम रिवार्ड कैसे होंगे। स्टेक है, एंटर, यहाँ पे थोड़ा नीचे आते हैं, तो स्टेक करने के लिए सिंक, जो सिंक तो हमें मिला ही नहीं, मैक्सिमम सिंक, सिंक टोकन हमें मिला ही नहीं। अच्छा, एक काम करते हैं, सिंक टोकन पूल में जाके लेने की कोशिश करते हैं, सॉरी ट्रेड में, तो आपको सिंक तो होगा इनके पास, ठीक है। तो यू एस डी टी देखते हैं, इसमें यू एस डी सी हमें दो सौ चौंतीस है, इसके बदले में हम लेते हैं सिंक, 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 सिंक है, यहाँ पे सर्च करते हैं एस वाई, देखो ये है। यहाँ से हमने क्या करना है फ्रेंड्स, सौ डॉलर के लेते हैं, सौ यू एस डी टी के सिंक ले लेते हैं, सौ डॉलर तो नवासी बैठते हैं, तो हम स्वैप करते हैं। कॉम्प्लिकेटेड है फ्रेंड्स, लेकिन इसको करने से ज्यादा सही रहता है। अमीर बनने का सबसे बढ़िया तरीका है testnet, याद रखना। अगर आपको अमीर बनना है तो testnet यूज कर करके कर करके कर करके अमीर बन जाओ, ठीक है। साले हजार करेंगे कम से कम, हजार testnet अपनी लाइफ में किया तो पचास भी testnet के टोकन मिले तो कितना ज्यादा फायदा हो सकता है, ठीक है। स्वैप किया, दोबारा कर दिया मैंने, कोई बात नहीं।
तो इसके बाद साइन किया। अब हमें क्या मिलेंगे, सिंक के टोकन मिलेंगे, सिंक के। तो यहाँ पे स्टेक पे क्लिक करेंगे तो स्टेक में स्टेकिंग पूल में जाएंगे और इसको नीचे जाएंगे, स्टेक करेंगे कुछ टोकन। सिंक टोकन हमारे पास एक सौ अठहत्तर है, ठीक है। मैक्स नहीं करेंगे क्योंकि you know फिर दोबारा करनी पड़ गई, तो हम करेंगे सौ टोकन को स्टेक, सौ token. Approve sync token, approve किया, ओके अप्रूव किया, ये साइन किया कि भाई सिग्नेचर कर लिए कि हम रेडी हैं अप्रूव करने के लिए। और उसके बाद स्टेक का ऑप्शन आएगा यहाँ पे, ये आ गया स्टेक का। तो स्टेक का ऑप्शन क्लिक किया। हमारे ग्रुप में काफी लोग हैं, बहुत अच्छा लगता है उनके साथ उनको कुछ बताना, और वो भी मजे से देखते हैं वीडियोस वगैरह और सीखते हैं। देखो ये हमारा है इनसफिशिएंट बैलेंस कैसे हो गया, सिंक, अच्छा अठहत्तर ही थे क्या, ऑलरेडी स्टेक्ड है क्या मेरे, टोटल स्टेक्ड नहीं है। अच्छा मैं सोच रहा था अठहत्तर है, एक सौ अठहत्तर है। चलो दस कर देते हैं, दस कर देते हैं, कोई बात नहीं, स्टेक ही तो करना है। साइन, ठीक है, ये स्टेक्ड हो जाएंगे, स्टेक, ये स्टेक हो गए हैं, हो रहे हैं, ट्रांजैक्शन हो रही है। अगर इसमें इनसफिशिएंट कोई प्रॉब्लम तो है लगता है इसमें, हम्म हम्म स्टेक नहीं हो रहे हैं। अरे नहीं नहीं, अपना तो स्टेक नहीं हुआ है। चलो दोबारा देख लेते हैं। वॉलेट में अट्ठावन पड़े हुए हैं, एक सौ, अच्छा स्टेक हो गए हैं क्या, your stake, okay okay, एक सौ बीस टोकन में स्टेक कर दिए, टोटल स्टेक्ड जीरो सिंक समझ के बाहर है थोड़ा सा, चलो कोई बात नहीं, हमने तो टेस्ट करना है ना इसको, तो टेस्ट करेंगे ऐसे। देखो फ्रेंड्स, देखो ये मैं अपने आप से टेस्ट कर लूंगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, स्टेक पे गए, फिर डैशबोर्ड पे जाएंगे, डैशबोर्ड पे अपना सारा जो भी हमने काम किया है तो इसको देख लेंगे। जो भी यू एस डी सी ये जो हमें डैशबोर्ड में जो भी हमारे पड़ा हुआ है वो सब कुछ है, इसको टेस्ट करिए बार बार, कोई बग है तो बताइए कंपनी को, कुछ रिवार्ड मिल सकते हैं क्या नहीं, ठीक है। तो ये छोटा सा वीडियो था फ्रेंड्स, अगर आप भी testnet करिए, कुछ रिवार्ड जीतिए, ठीक है, और कुछ मिलता है तो इससे अच्छी क्या बात होगी, ठीक है, बहुत बढ़िया बात होगी। तो ऐसे ही बने रहिए मेरे चैनल में cryptonic one, मेरा Telegram भी यूज करिए। अच्छे अच्छे जो नेटवर्क्स हैं उनके ऊपर हम काम करेंगे फ्यूचर में भी, और you know networks का रिलेशन बहुत अच्छा होता है कि अच्छे अच्छे नेटवर्क से आपका रिलेशन होगा तो कहीं ना कहीं आप अगर जुड़ोगे तो आपका जो सर्कल बढ़ेगा, सर्कल बढ़ने से आपकी जो जान पहचान बढ़ेगी काफी लोगों से, और उसके बाद कहीं ना कहीं आपको उनका बेनिफिट जरूर मिलता है, ठीक है। Thank you so much, have a good one, take care, bye bye.